मैं अनूप सर, मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों लोग। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए जो इनकम टैक्स का स्टडी कर रहे हैं। उसमें एक हम लोग का लेसन आता है incomefromsalary, उसमें हम लोग का एक पार्टली टैक्सेबल अलाउंस आता है जिसका नाम है house rent allowance. वो कितना एग्जेम्प्ट होता है, कितना टैक्सेबल होता है और किस प्रकार से उसका कैलकुलेशन करते हैं, आज इस वीडियो में आप लोग देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले बच्चे लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए बच्चों लोग स्क्रीन पर आप लोग देखिए कि सबसे पहले हम लोग का क्या है, list of the following will be exempted. ठीक है, लिस्ट ऑफ द फॉलोइंग मतलब इस नीचे में देखिए तीन टॉपिक है, वन टू थ्री, तीनों में से जो कम होगा बच्चों लोग वो एग्जेम्प्ट होगा। ठीक है, वो क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा। सबसे पहले एक्चुअल HRA मतलब ओरिजिनल जितना HRA मिल रहा है वो, ठीक है, क्वेश्चन में दिया रहेगा कि house rent allowance दो सौ रुपया पर मंथ, तीन सौ रुपया पर मंथ कुछ दिया हुआ रहेगा तो उसको एक्चुअल house rent allowance बोला जाता है बच्चों लोग। उसके बाद रेंट पेड भी आप लोग का दिया हुआ रहेगा। ठीक है, रेंट पेड क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, rent paid minus ten percent of salary. अभी आप लोग को बताएंगे इसमें कौन सा सैलरी का यूज किया जाता है। ठीक है बच्चों लोग, तो rent paid minus ten percent of salary. और लास्ट हम लोग का है forty percent of salary, salary का फोर्टी परसेंट। लेकिन इसमें आप लोग देख रहे होंगे बच्चों लोग कि मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया, कोलकाता हो गया, दिल्ली हो गया, अगर ए टाउन में आपका सर्विस है तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी, ठीक है, इसमें तब कितना लेंगे, फिफ्टी परसेंट लेंगे। एक बहुत ही ज़रूरी बात है बच्चों लोग कि सैलरी इसमें क्या लेंगे। ठीक है, सैलरी मतलब क्या होता है, देखिए HRA का अलग सैलरी होता है, रेंट फ्री हाउस का अलग सैलरी होता है, आरपीएफ में जो प्रोविडेंट फंड का सैलरी अलग होता है, तीन प्रकार का सैलरी है। तो सबसे पहले इसमें देखिए जो हम अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, बेसिक सैलरी जितना मिल रहा है वो डीए, डीए देखिए डीए मतलब होता है डियरनेस अलाउंस, महंगाई भत्ता। ये बच्चों लोग याद रखिएगा, इन पार्ट ऑफ सैलरी रहेगा तभी ऐड करना है सैलरी में, नहीं तो नहीं करना है। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ बच्चों लोग तो इसको ऐड करने का जरूरत नहीं है सैलरी में। तो basic salary plus DA, DA तभी लेना है जब अंडर टर्म एंड कंडीशन रहे, अंडर कंडीशन रहे तभी लेना है। प्लस डीपी, डीपी मतलब डियरनेस पे, तो बच्चों लोग डियरनेस पे और डियरनेस अलाउंस दोनों महंगाई, एक होता है महंगाई वेतन, एक होता है महंगाई अलाउंस, ठीक है, महंगाई भत्ता। तो देखिए डी डियरनेस पे क्या होता है, इन पार्ट ऑफ सैलरी होता है, इसको आंख मूंद के आराम से ऐड करना है। लेकिन डियरनेस अलाउंस में फिर बार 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 बता दे रहे हैं, डियरनेस अलाउंस को तभी ऐड करना है डियरनेस अलाउंस को जब ये इन पार्ट ऑफ सैलरी रहे। और कमीशन भी देखिए क्या है, देखिए बच्चों लोग कमीशन भी फिक्स्ड परसेंट ऑन सेल्स, ठीक है, fixed percentage on sales, sales पर अगर फिक्स्ड परसेंटेज रहेगा तभी लेना है, नहीं तो लेने का जरूरत नहीं है, सिर्फ सिंपल कमीशन रहेगा तो नहीं। तो बच्चों लोग आप लोग HRA समझ गए होंगे, आप लोग इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिए। तीनों में जो हम लोग का कम होगा वो एग्जेम्प्ट होगा, बाकी क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। तो चलिए बच्चों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।